नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आज मैं जेसीबी का काम करने वाला हूँ और आपको दिखाएंगे किस तरीके से इसके stabilizer की प्ले हो जाती है और प्ले इसमें बुश डलते हैं। बहुत ज़्यादा प्ले हो गई है, ये नट खुल नहीं रहा है, टी हैंडल भी टूट गया है, बहुत ज़्यादा नट जाम है। तो इसको खोलने का तरीका, इस पर वेल्डिंग करनी है, वेल्डिंग करके इसको हैमर से ठोकना है, ठोक ठोक के इसको निकाल देना है। ये है इसका खोलने का दूसरा तरीका, ठीक है। और ये हमने इसमें इसमें बुश होते हैं, इसको चेंज करना है। हमने बुश को चेंज करके हम दिखाएंगे आपको किस तरीके से। अच्छा, अभी ऊपर हाइड्रोलिक का हम ये जो पाइप खोलेंगे तो उस पर हमने धागा बांधना है। धागा इसलिए बांधना है क्योंकि हमें पता रहे ऊपर वाले में हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक सिलेंडर में और नीचे पाइप में, दोनों में धागा इसलिए बांधना है कि हमें कंफर्म रहे कि कौन सा पाइप उल्टा सीधा ना लगे। उसको करने के बाद हम नीचे वाले इसकी पैर की वो जो फुट है उसकी हम पिन निकाल देंगे और उस पिन को दोबारा हम जो हाइड्रोलिक सिलेंडर है उसको उसके अंदर डालेंगे। उस पिन को हम दोबारा इसलिए डाल देंगे क्योंकि हमने हाइड्रोलिक सिलेंडर और जो इस, ये मेंबर है इसको दोनों को एक साथ ऊपर उठाना है, तो इसकी वजह से हम इसके अंदर पिन डाल देंगे। और पिन डालने की डालने का तरीका यही है, नीचे फुट को रख लेना है, ऊपर से ऑपरेटर को बोलना है थोड़ा डाउन करो। हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक जब डाउन करेंगे तो ये पिन हमने उस तरफ से इसमें फंसा देनी। जब पिन हम फंसा देंगे हैमर से धीरे, वो जब ऑपरेटर होगा थोड़ा अप डाउन अप डाउन करेगा, थोड़ा नीचे थोड़ा ऊपर, और सही सेंटर में आ जाएगा तो हैमर से हम मारते रहेंगे तो सही एक जगह सेट हो जाएगा। और ये हमने बिल्कुल पूरा प्रॉपर तरीके से ना कम ज़्यादा नहीं रखना है, पूरा बैठा देना है। अगर उस तरफ रहा तो भी नहीं ऊपर उठेगा और इस तरफ रहा तो भी नहीं ऊपर उठेगा, तो इसलिए हमने दोनों तरफ पूरा प्लेन बैठा देना है, इधर उधर रहने मतलब छोड़ना नहीं है। तो पिन को ठोक ठोक के आसानी से हम बैठा सकते हैं। ये तरीका है नीचे वाले फुट को खोल के। हम इसको पूरी जानकारी देंगे आपको, हम किस तरीके से काम होता है किस तरीके से नहीं। तो ये हमारी पिन को ठोक ठोक के अंदर करना है और थोड़ी देर में ये पिन हमारी अंदर हो जाएगी और आपको ये वीडियो पूरा दिखाएंगे हम। और जब पिन अंदर होगी तो हम ऊपर वाली पिन का लॉक खोलना है। ऊपर वाली पिन का लॉक खोल के हम इसको दोबारा, एक इसके अंदर बुश रहते हैं, दो बुश रहते हैं, और लॉक खोल के इसको दूसरी तरफ से ठोकना है। ये बुश रहते हैं दो, एक राइट एक लेफ़्ट। तो इस पिन को ठोक ठोक के बाहर निकालना है। जब ये बाहर निकल जाएगी पिन तो थोड़ा सा पीछे करना और ये बुश निकालना है। ये बुश तकरीबन ख़राब नहीं होते, फिर ख़राब हो तो चेक कर लेना। ये बुश निकालने के बाद हम हाइड्रोलिक पाइप खोल देंगे। पाइप खोलेंगे तो दो बोतल रखेंगे और इसको जब हाइड्रोलिक सिलेंडर को ऊपर उठाएंगे तो ऑयल आएगा, दो एक डेढ़ बोतल के लमसम आएगा। और इसके दो तीन बंदों की मदद से इसको उठवाना है और इसको उठाना है आराम से हमने।
दो बंदे या तीन तीन दो दो बंदे लग जाएं दोनों तरफ तो आसानी से उठ सकती है। आपका स्टेबल वगैरह होना चाहिए साइड में खड़े होने के लिए, तो आसानी से हम इसको उठा सकते हैं। उठाने के बाद इसमें जो बुश रहते हैं उनको हटा के हम लॉक वगैरह लगा दें क्योंकि नीचे ना आए। और थोड़ा उठाना पड़ेगा ये, हाँ ये उठ गया। अभी ये हमने बुश हटाने, बुश हटा के इसमें टाइल लीवर वगैरह या कोई रॉड वगैरह और थोड़ा उठाना है, थोड़ा सा और उठा के इसमें टाई लीवर फंसाना है इस तरीके से, ठीक है। ये हमारा इतना काम है, इसको ऊपर करना। अभी नीचे के हमने बुश हटाने, नीचे अभी नीचे दो बुश लगते हैं, ऊपर चार बुश लगते हैं। अब नीचे के दो बुश हमने हटाने हैं और नए बुश तैयार रखना, रेडी रखना, तुरंत लगा भी देना है, ठीक है। ये स्क्रू ड्राइवर की मदद से हमने इसको हटाना है या कैसे भी जैसे भी आप हटा सकें। और ये हमने बुश हटाया है, दो बुश रहते हैं, दोनों बुश हमने निकाल दिए हैं। अब इसमें हमने नए बुश भी सेट करना है। पहले इसको डीजल से क्लीन कर लेना है, ड्राई क्लीन कर लेना है, बिल्कुल डीजल से साफ़ करके हमने नीचे के बुश लगा दिए हैं। अभी हम ऊपर के बुश लगाएंगे। वो बुश रेडी रखना है हमने, क्योंकि जो बंदे हमारे जो हाइड्रोलिक वो उठा रहे हैं, मेंबर को उठा रहे हैं, तो वो क्या है उसमें वेट रहता है, तो उनको ज़्यादा देर तक वेट ना उठा के रखना पड़े, इसलिए हमने तुरंत रेडी रखना है। बुश जो नए वाले बुश होते हैं रेडी रखना, उनमें थोड़ी ग्रीस लगा के रखनी। ग्रीस हमने इसलिए लगा के रखनी क्योंकि बुश गिरने का ख़तरा कम हो जाए, क्योंकि ग्रीस रहेगी, चिपके रहेंगे तो वो गिरेंगे नहीं। और दो बंदे होने आओ, दो बंदे चार बंदे हों तो आसानी से उठ सकता है। तो ये उठ गया हमारा, दोनों तरफ हम बुश लगा देंगे। ये ध्यान रखना हमने रेड हैं तो रेड रेड अपोजिट में नहीं हो, रेड रेड सामने सामने हो और ग्रीन ग्रीन सामने सामने, ये तरीका है। अब ये ग्रीन और है, इसको भी लगा दीजिए। और ये इनको हम बिल्कुल ग्रीस से चिपका देंगे, तो ये जब हम इसको नीचे करेंगे तो गिरेंगे नहीं। और ध्यान रखना है जब हम इसको नीचे करें, इनको थोड़ा सा उंगली लगा के रखना है, थोड़ा दूर भी रखना है क्योंकि ख़तरा है, उंगली अंदर चली गई तो दब जाएगी। और नीचे वाले बुश का भी ध्यान रखना है, एकदम से छोड़ेंगे तो नीचे वाले बुश भी निकल सकते हैं। और आसान धीरे धीरे से जाने देना है, नीचे वाले बुश लगे लगे रहेंगे। नीचे दो बुश हैं, ऊपर चार बुश हैं, इतना ही काम है ये बुश डालने का, ठीक है। ये बुश डालने के बाद <coughs> हम इसको धीरे से हाइड्रोलिक को नीचे कर देंगे, सिलेंडर खाली आ, आसानी से नीचे आ जाएगा। थोड़ा सा ऊपर से प्रेस करेंगे नीचे आ जाएगा। अब ये जो हमने धागा बांधा था इसमें पाइपों को चेक करने के लिए, तो वो धागे से हमें पता चल जाएगा उल्टा सीधा नहीं। अभी हमने लगा दिए हैं दोनों पाइप। अभी ये बुश डालने हमने, एक बुश आगे एक बुश पीछे, दोनों बुश डालने हैं। बुश डाल के हमने एक हैमर की मदद से इस पिन को अंदर ठोक देना है और इसमें लॉक लगाना है। ये हैमर की मदद से हम पिन को अंदर ठोक रहे हैं और जब सीध में आ जाएगी अपने आप अंदर चली जाएगी। और इसको सेंटर करके इसमें एक नट बोल्ट की मदद से लॉक होता है, उसको हम लॉक करेंगे सीध में करके।
नट बोल्ट की मदद से हम इसको लॉक कर देते हैं। ये नट हमने नट बोल्ट डाल दिए हैं। इसको सेल्फ लॉक नट होना चाहिए। सेल्फ लॉक नट हो तो ठीक रहता है, खुलने का ख़तरा कम रहता है। ये हमारा ऊपर का काम हो गया। अब हम करेंगे नीचे का काम। नीचे जो हमने पिन डाली थी पहले हाइड्रोलिक सिलेंडर को उठाने के लिए, उसको निकाल देना है। और जब निकाल देंगे तो ऑपरेटर को बोलेंगे थोड़ा ऊपर उठाने के लिए। जब थोड़ा सा ऊपर उठाएगा तो जो इसका फुट था उसको हम सेट करेंगे। फुट को सेट करके इसके अंदर हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक सिलेंडर, मेंबर और फुट को तीनों को मैच करके इस पिन को फंसाने। इस पिन के बीच में होल दिख रहा है आपको, वो लॉक के लिए, वो लॉक हमने लॉक नट लगा के इसको लॉक करना है। ये हमारा इसी एक लॉक से नीचे लॉक रहता है। और हमारा काम है अब इसको सीधा करना। जब सीधा कर लेंगे हम तो ये, और इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है, हाथ नहीं डालना है, हाथ उंगली फुंगली नहीं डालनी है, नहीं तो उंगली कट जाएगी। और क्योंकि ऑपरेटर काम कर रहा होता है ऊपर, हमें पता नहीं होता, कभी ऊपर उठाना पड़ता है, कभी नीचे डाउन करना पड़ता है, तो ख़तरा इसलिए रहता है, उंगली नहीं डालनी इसके अंदर। स्क्रू ड्राइवर डालो, हैमर स्क्रू ड्राइवर हो गया, पाइप हो गया, सरिया हो गई, टाइल लीवर हो गया, कुछ भी आप डाल लो, लेकिन उंगली हाथ वाथ नहीं डालना है। थोड़ा उंगली वगैरह उस उससे थोड़ा सावधान रहना है। जब हमारा जब बिल्कुल होल सीध में आ जाएंगे तो इसको हमने डाउन कराना है, थोड़ा बहुत हैमर वैमर से। ये देखो, इससे ये ख़तरा रहता है कि हाथ वाथ होगा तो कट जाएगा ना। तो अभी ये हमारा धीरे धीरे डाउन करना है इसको और सेट करना है होल पे। जब तीनों चीज़ एक सीध में होंगी तो पिन डल जाएगी आराम से। और ये पिन है हमारी, इस पिन को साफ़ कर लो, थोड़ा ग्रीस लगा के अंदर हम डाल सकते हैं। और इसमें लॉक का ध्यान रखना है, सीधा करके लॉक भी सीधा रखना है, क्योंकि लॉक अंदर दिखाई नहीं देगा हमें किधर सीधा है किधर नहीं है। तो इस लॉक को हम सीधा कर लेंगे और इसको हैमर की मदद से अंदर ठोक देंगे। ये देखो, ये हैमर की मदद से धीरे धीरे ठोक रहे हैं। अभी इस लॉक को सीधा करेंगे, लॉक को सीधा कर लेते हैं क्योंकि सीध में होना चाहिए, नहीं तो अंदर फिर अंदर घुमाने का <laughs> जगह नहीं मिलेगी, फिर हमें पता नहीं चलेगा लॉक कहाँ है। सीधा करके अंदर ठोक देना, बिल्कुल बराबर आएगा तभी लॉक होगा। हाँ थोड़ा और बस, हाँ अब इसको थोड़ा अभी बराबर करके लॉक करेंगे, लॉक नट बोल्ट से लॉक होगा। तो इसके लिए हमारे हम इस इस लॉक इस इस नट को लॉक करने के लिए हमारे पास गोटी होनी चाहिए, गोटी सेट होना चाहिए। गोटी सेट नहीं होगा तो फिर रिंग डी से तो ये लॉक होगा नहीं, क्योंकि रिंग डी अंदर तक जाती नहीं है। तो गोटी सेट हमारे पास होना चाहिए। गोटी सेट से और छः इंची रॉड लेके हम इसको गोटी लगा के लॉक कर सकते हैं। तो ये हमारा तरीका है इसका डालने का। और ये हम देखते हैं, इसको नट को डालेंगे अंदर, नट को अंदर डाल के नट बोल्ट नट बोल्ट को दोनों को लॉक कर देंगे। सेल्फ लॉक नट है इसमें, सोलह नंबर का नट है और हमारी एक गोटी लेनी हमने सोलह नंबर की, उससे हम इसको टाइट करेंगे।
तो गोटी सेट से हम गोटी लेके इसको टाइट करेंगे। इसको रैचिट से थोड़ी देर करेंगे, फिर हम टी हैंडल की मदद से कर सकते हैं। और ये काम आगे फिर आगे आपको पूरा दिखाएंगे। और ये सोलह नंबर का गोटी लेके हम इसको सोलह का या चौदह का जो भी है, अब रैचिट से हम इसको टाइट कर देंगे। रैचिट से फुल टाइट नहीं करना, हमने उतना ही टाइट करना है जितना हमें ज़रूरत है। रैचिट नहीं तो ख़राब हो, ज़्यादा ताकत लगाएंगे ख़राब हो जाएगा। टी हैंडल से फुल टाइट करना है। अच्छा, और ये जो नट के साथ जो बुश फिट हुए हैं वो हमने वीडियो लंबा हो जाएगा इस वजह से नहीं दिखाया, लेकिन आपको इसका भी वीडियो हम कभी देंगे, क्योंकि जो इस बुश, ये नट के साथ जो बुश फिट करते हैं वो कई लोग क्या करते हैं, ठोक ठोक के करते हैं तो ख़राब हो जाता है, कभी क्रैक हो जाता है, कभी फैल जाता है, फिर अंदर नहीं जाता। तो इसका एक तरीका है, वो हम आपको फिर अगले वीडियो में दिखाएंगे। इस वीडियो में हमें दिखाने के लिए वीडियो लंबा हो जाता है इस वजह से हमने नहीं दिखाया, लेकिन आप अगर चाहो तो इसे खुद भी कर सकते हो। आपके पास तीन चार बंदे हों तो कर सकते हो, क्योंकि लेबर चार्ज बहुत लग जाता है इसमें। दस पंद्रह हज़ार रुपये लेबर चार्ज लेता है बूम के बुश बुश फिटिंग के। तो इसलिए आपके पास तीन चार बंदे हों तो आप कर सकते हो। ज़्यादा हार्ड काम नहीं है, ना ज़्यादा हैवी काम है। और ये जानकारी आपको इसीलिए दी है मैंने कि लेबर चार्ज बहुत लगता है और आप खुद करना चाहो तो आसानी से भी कर सकते हो। और इनको जो ये नट हैं ये बीच बीच में महीने दो महीने में ऑपरेटर पक्का इनको थोड़ा आगे पीछे करता रहे, इसलिए अगर नहीं करेगा तो फिर इन इनको खोलना बहुत मुश्किल हो जाता है, बुरी तरह से जंग लग जाती है और ये खोलने में बहुत दिक्कत देते हैं। फिर जैसे अभी वेल्डिंग करके निकाले वैसे निकालने पड़ते हैं। तो इसको बीच महीने में एक आध बार इसको अपना ऑपरेटर जो भी है वो इसको एक बार हाथ लगाए। अब ये देखो बिल्कुल सेट हो गए हैं, बिल्कुल हिल नहीं रहा है। फुल टाइट करने के बाद हम इसको थोड़ा सा लूज करेंगे, लूज करके हम फुल टाइट करके थोड़ा लूज करेंगे, इसलिए कि वो घिसावट ज़्यादा ना हो। अगर घिसावट ज़्यादा नहीं होगी तो आसानी से काम करेगा। और ये हम फुल टाइट करके एक बार फिर चेक करेंगे, <clears throat> फिर थोड़ा सा लूज, फुल टाइट करने के बाद थोड़ा लूज करना है, क्योंकि नहीं तो हार्ड रहेगा और बुश ज़्यादा घिसेंगे हमारे। ऊपर चार बुश हैं, नीचे दो बुश हैं और दो नट के साथ बुश हैं। ये नट वाले हैं जो ज़्यादा आवाज़ कर रही है, जैसे मशीन हमारी खड़ आवाज़ बहुत ज़्यादा करती है तो इनको टाइट कर दे, इनको हम टाइट कर सकते हैं। टाइट करके बुश को अंदर जाएगा तो ये आवाज़ करना कम हो जाएगा, stabilizer की आवाज़ कम हो जाएगी। ये है तरीका, और आपको ये तरीका अगर पसंद आया हो तो आप देख लो और देख के अपना काम अगर आप निकाल सकते हो तो निकाल लो। और हमने एक सर्विसिंग का भी वीडियो डाला है। एक हमारे पास आगे जो बूम रहती है, जो आगे बैकेट रहता है, उसका भी गियर बॉक्स का वीडियो है। अगर किसी भाई को चाहिए हो तो बताना, क्योंकि उसकी वो उसका गियर बॉक्स लीक था तो हमने उसको ऊपर ओरिंग, ऑयल सील और सब कुछ बदली किया है और सही काम कर रहा है। किसी को चाहिए तो बताना। बाकी हमारा काम हो गया। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, अपना ख्याल रखिए।